Hey everyone, my name is Gaurav, welcome to WsCube Tech. WsCube Tech में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक और Matplotlib के प्लॉट के बारे में बात करने वाले हैं, जिसके अंदर हम बात करेंगे Scatter Plot के बारे में कि आप Scatter Plot कैसे बना सकते हैं, इसके अंदर हमें कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज देखनी पड़ती है और किस तरह से आप अपने Scatter Plot को बहुत ही अच्छे तरीके से डिजाइन कर सकते हैं। ये सारी चीजें हम देखेंगे, इसके फंक्शन के बारे में देखेंगे, इसके प्रॉपर्टीज के बारे में देखने वाले हैं, ये सारी चीजें देखने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे बात करें सबसे पहले इसके बेसिक सिंटैक्स के बारे में, तो बेसिक सिंटैक्स के अंदर आपको PLT scatter XY आपको लिखना पड़ता है। अब देखिए matplotlib plot py plot का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, इसका शॉर्ट यहाँ पर PLT बनाया है। इसके अंदर आपके पास मेजरली दो पैरामीटर की जरूरत पड़ती है, जिसके थ्रू आप बेसिक्स आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप Scatter Plot बना सकते हैं। लेकिन यदि आप चाहते हैं एक बहुत ही अच्छा Scatter Plot बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको मल्टीपल पैरामीटर्स आपको देने पड़ते हैं। अब ये मल्टीपल पैरामीटर्स कैसे दे सकते हैं, किस तरह से दे सकते हैं, तो इन सभी के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो चलते हैं यहाँ पर जुपिटर नोटबुक के अंदर और जुपिटर नोटबुक के अंदर Scatter Plot को जरा समझते हैं। तो मैं आपको जुपिटर नोटबुक के अंदर ले चलता हूँ और जुपिटर नोटबुक के अंदर सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करूंगा कि आप यहाँ पर हेडिंग कैसे लिख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर हेडिंग लिखने वाला हूँ। तो हेडिंग के अंदर मैं स्केलेटर लिखूंगा, सबसे पहले Scatter Plot लिखूंगा, तो स्केटर और यहाँ पे दे रहा हूँ प्लॉट। ओके, मैंने Scatter Plot दे दिया यहाँ पर और इसको मैं हेडिंग बना रहा हूँ, तो इसके कोड के अंदर जाऊंगा और इसको हेडिंग बना दूंगा एंड then okay कर दूंगा। तो इस तरह से ये क्या बन जाएगी, एक हेडिंग बन जाएगी। अब हेडिंग बनने के बाद हम यहाँ पर Scatter Plot को बनाने वाले हैं। इसको कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले हम Matplotlib को इंपोर्ट करेंगे और उसके बाद में हम दो डेटा को यहाँ पर कलेक्ट करेंगे और दोनों डेटा के थ्रू हम Scatter Plot को बनाएंगे। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर इंपोर्ट कीवर्ड लगाऊंगा और इंपोर्ट के अंदर matplotlib dot py यहाँ पर प्लॉट का यूज कर रहा हूँ और py plot को एज plt देने वाला हूँ। ये मैंने यहाँ पे क्या किया, Matplotlib दे दिया है। Matplotlib देने के बाद अब मुझे यहाँ पर दो पैरामीटर देने हैं, x एंड y। तो पहले x की वैल्यू देनी पड़ेगी, फिर y की वैल्यू देनी पड़ेगी। तो मैं x की वैल्यू दे रहा हूँ, x के अंदर जैसे दे दिया मैंने यहाँ पर one comma two comma three comma four comma five comma six comma seven, ये मैंने यहाँ पर दे दी। अब इसी के अकॉर्डिंग मुझे y की वैल्यू देनी पड़ेगी, तो मैं y की वैल्यू को यहाँ पर देने जा रहा हूँ, जिसके अंदर देखिए two comma three comma one comma four, कुछ भी रैंडमली वैल्यू दे रहा हूँ यहाँ पर। आप चाहें तो पांडा लाइब्रेरीज के थ्रू भी आप इन वैल्यूज को गेट कर सकते हैं। इस तरह से मैंने यहाँ पर क्या की, x और y की दोनों की वैल्यू दे दी है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए सिंपल सा पहले मैं Scatter Plot ड्रॉ करूंगा, फिर उसके अंदर हम कुछ मॉडिफाई करेंगे, कुछ पैरामीटर देते हुए। तो सिंपल सा ड्रॉ करने के लिए plt डॉट स्केटर का आपको यूज करना पड़ेगा और स्केटर के अंदर आपको यहाँ पर दो यहाँ पर पैरामीटर देने पड़ेंगे, जिसके अंदर मैं x, y यहाँ पर दो पैरामीटर देने जा रहा हूँ।
अब उसके बाद में यदि आपको ग्राफ को शो करना है तो आपको plt डॉट यहाँ पे शो फ़ंक्शन को बुलाना पड़ेगा। ये लगाने के बाद एंटर करेंगे तो उसके बाद देखिए आपका स्केलेटर प्लॉट आपके पास तैयार हो जाएगा, जिसके अंदर देखिए वन पे वन वन पे टू आ रहा है टू पे बात करें तो देखिए थ्री आ रहा है। इस तरह से आपके पास यहाँ पर बेसिक आपके पास स्केलेटर प्लॉट बन जाएगा। अब इस स्केलेटर प्लॉट के अंदर आप यहाँ पर टाइटल लगा सकते हैं, आप चाहे तो लेबल लगा सकते हैं, तो ये सारी चीजें दे सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा यहाँ पर टाइटल के बारे में। जैसा कि हमने लीनियर प्लॉट के अंदर भी देखा था कि आप किस तरह से यहाँ पर टाइटल दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं दे रहा हूँ पीएलटी डॉट टाइटल देने वाला हूँ और टाइटल के अंदर दे देते हैं स्केलेटर प्लॉट। तो मैं यहाँ पर स्केटर आपके पास यहाँ पर दे रहा हूँ प्लॉट और एंटर करता हूँ तो इस तरह से मेरे पास यहाँ पर टाइटल आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर कॉमा लगाते हुए फॉन्ट साइज लिखूँगा यहाँ पर और फॉन्ट साइज जो भी देना चाहते हैं, जस्ट लाइक मैं यहाँ पर टेन की फॉन्ट साइज देना चाहूँगा तो यहाँ पर मेरे पास टेन की फॉन्ट साइज हो गई है। आ, मैं थोड़ा बढ़ा देता हूँ, ट्वेंटी कर देता हूँ, तो ये ट्वेंटी की फॉन्ट साइज मुझे यहाँ पर दिखा देने लग गई है। इसको आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो ये फिफ्टीन की आपके पास फॉन्ट साइज हो गई है। उसके बाद यहाँ पर लेबल दे सकते हैं, तो पीएलटी डॉट यहाँ पर आपको एक्स का लेबल देना है, तो एक्स लेबल आप यूज कर सकते हैं और एक्स लेबल के अंदर कुछ भी दे सकते हैं। जस्ट लाइक मैं यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करूंगा, यहाँ पर लिखूंगा डे, ओके, और यहाँ पे लिखूंगा नंबर। क्लियर, ये दो चीजें मैं यहाँ पर दे रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे भी एक्स एक्सिस के अंदर मैं चेंज करके इसको डे बना देता हूँ और वाई एक्सिस के अंदर नंबर लिख देता हूँ। और यहाँ पर लेबल की बात करें एक्स लेबल के अंदर, तो एक्स लेबल के अंदर हम यहाँ पर डे का यूज कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर डे लिख लेता हूँ। तो इस तरह से मेरे पास यहाँ पर इसका एक्स लेबल भी दिखाई देगा यहाँ पर। ओके, अब मैं यहाँ पर बात करें तो PLT डॉट वाई लेबल का यूज कर सकता हूँ यहाँ पर भी। तो मैं वाई लेबल लगा रहा हूँ यहाँ पर और वाई लेबल के अंदर मैं नंबर का यूज करूंगा और एंटर करूंगा तो यहाँ पर देखिए मेरे पास वाई लेबल भी आ गया। अब आप चाहें तो इसकी फॉन्ट साइज को चेंज कर सकते हैं, तो मैं इसकी फॉन्ट साइज को यहाँ पर अप्लाई कर सकता हूँ और यहाँ पे भी अप्लाई कर सकता हूँ। और जैसे ही फॉन्ट साइज चेंज करेंगे तो इनकी फॉन्ट साइज आपके पास इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं इसके अंदर पैरामीटर्स के बारे में। देखिए पैरामीटर्स के अंदर जैसे यहाँ पर बात करें, इसका जो कलर है वो कलर आपके पास कैसे दिखाई दे रहा है, यहाँ पर ब्लू कलर दिखाई दे रहा है सभी का। यदि आप चाहते हैं इन सभी के कलर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट हो जाए तो चेंज कर सकते हैं। आप चाहते हैं सभी का कलर एक जैसा रहे तो वो भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। देखिए कलर चेंज करने के लिए आपका स्केलेटर के अंदर ही आपको प्रॉपर्टी के अंदर चेंज करना होता है। उसके लिए देखिए यहाँ पर आपको क्या लगाना है, कलर लगाना है और कलर इक्वल टू, और जो भी आप यहाँ पर कलर देना चाहते हैं वो कलर लिख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर रेड कलर आर देना चाहूंगा तो इस तरह से मेरे पास सारे कलर क्या हो जाएंगे, रेड कलर हो जाएंगे। लेकिन मैं यहाँ पर चाहता हूं कि मेरा जो स्केलेटर प्लॉट बना है, इस स्केलेटर प्लॉट के अंदर जो कलर है वो सारे के सारे क्या हो, डिफरेंट डिफरेंट हो।
तो वो डिफरेंट डिफरेंट कलर भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर अभी सिंगल कलर दिया है, इसकी जगह मैं चाहता हूँ मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट कलर हो तो वो भी डिफरेंट कलर दे सकते हैं। देखिए डिफरेंस कलर देने के लिए मैं यहाँ पर नेक्स्ट अप्लाई करूंगा और यहाँ पर मैं क्या करूंगा, एक कलर नाम से एक वेरिएबल बनाऊंगा जिसके अंदर मैं क्या करूंगा, कलर डिफरेंट डिफरेंट कलर्स यहाँ पर देने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं कलर्स नाम से एक वेरिएबल बना रहा हूँ और जिसके अंदर मैं लिस्ट के अंदर डिफरेंट डिफरेंट कलर देने वाला हूँ। उसके बाद में यहाँ पे जो Scatter Plot का जो आपके पास पैरामीटर है, इस पैरामीटर को आपको चेंज करना पड़ेगा और यहाँ पर चेंज करके c इक्वल टू आपको क्या देना है, कलर्स देना है। तो मैं c इक्वल टू यहाँ पर कलर्स पैरामीटर दे देता हूँ और जैसे ही आप एंटर करेंगे तो देखिए आप उसके अकॉर्डिंग आपके पास क्या हो गए, सारे के क्या होंगे, डिफरेंट डिफरेंट कलर यहाँ पर हो जाएंगे। जैसे देखिए यहाँ पर मैंने कलर पैरामीटर अलग अलग दिए तो उसी के हिसाब से आपके पास क्या हुए, सारे के सारे क्या हुए, कलर पैरामीटर अलग अलग हो गए। अब देखिए यहाँ पर मैं बात करता हूँ तो ये Scatter Plot के जो मेरे डॉट्स हैं, इन डॉट की जो साइज है वो मुझे यहाँ पर चेंज करनी है। तो मैं डॉट की साइज को यहाँ पर चेंज कर सकता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि सबकी साइज यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट हो तो आप डिफरेंट डिफरेंट साइज चेंज कर सकते हैं। यदि आप सबकी साइज को सेम करना चाहते हैं तो यहाँ पर साइज पैरामीटर लगाते हुए सबकी साइज को सेम कर सकते हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ यहाँ पर साइज है वो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट हो जाए, तो उसके लिए यहाँ पर मुझे एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर साइज के नाम से यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेता हूँ जिसके अंदर मैं यहाँ पर सबकी साइज डिफरेंट डिफरेंट करना हूँ। अब यहाँ पे आपका जो स्केलेटर है इसी के अंदर आपको एक और पैरामीटर देना पड़ेगा साइज के लिए, s इक्वल टू और वेरिएबल का नाम। तो s इक्वल टू मैंने यहाँ पर दे दिया है वेरिएबल का नाम, क्लियर। और जैसे ही एंटर करेंगे तो ये उसकी डिफरेंट डिफरेंट साइज हो गई है। अभी देखिए साइज सबकी क्या है, यहाँ पर छोटी हो चुकी है क्योंकि आपने पैरामीटर काफी कम दिए हैं यहाँ पर। यदि आप पैरामीटर को बढ़ा देते हैं, जस्ट लाइक मैं इसके साइज को यहाँ पर 50 करता हूँ तो देखिए आपके पास यहाँ पर इसकी साइज काफी बड़ी हो गई है। इसी तरह से मैं इसकी साइज को यहाँ पर 100 कर देता हूँ तो देखिए इसकी साइज आपके पास थोड़ी और बड़ी हो गई है। और मैं इस साइज को यहाँ पर 500 के अक्रॉस कर देता हूँ तो इसकी साइज देखिए काफ़ी बड़ी हो गई। तो इस तरह से मैं इसकी 200 कर देता हूँ, इसकी 400 कर देता हूँ और ये काफ़ी बड़ी हो चुकी है तो इसको भी 400 कर देते हैं। और इसकी बात करें तो इसकी 300, इसकी साइज़ को बढ़ाना है मुझे यहाँ पर तो 200, इसकी 100 कर देते हैं और इसकी मैं यहाँ पर थोड़ी सी बड़ी कर देता हूँ यहाँ पर, तो मैं 600 करता हूँ। और जैसे एंटर करेंगे तो आपके पास देखिए इसकी सबकी साइज आपके पास क्या हो गई है, डिफरेंट डिफरेंस हो चुकी है। तो इस तरह से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, साइज पैरामीटर के थ्रू आप इन सबकी साइज को चेंज कर सकते हैं।
अब जरा बात करते हैं यहाँ पर इनकी साइज के बाद में इनकी ट्रांसपेरेंसी के बारे में कि ये जो ट्रांसपेरेंसी दिख रही है मुझे यहाँ पर, ये सबकी क्या दे रही है, इक्वल दिख रही है। मतलब यहाँ पर सबके सब क्या दिख रहे हैं मुझे यहाँ पर सॉलिड दिखाई दे रहे हैं। लेकिन मैं यहाँ पे चाहता हूं कि यहाँ पर ये जो ट्रांसपेरेंसी है वो थोड़ी सी ब्लर हो जाए, ब्लर इन द सेंस मतलब थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी का कम हो जाए, तो वो भी यहाँ पर कर सकते हैं। उसके लिए आपके पास देखिए यहाँ पे पैरामीटर को आपको चेंज करना पड़ेगा और यहाँ पे आपको एक पैरामीटर देना पड़ेगा और वो पैरामीटर है अल्फा पैरामीटर। तो यहाँ पर मैं अल्फा पैरामीटर दूंगा। अल्फा की जो वैल्यू है आपके पास वो आपके पास जीरो से लगाकर वन के बीच में रहती है। इसके बीच में आपको यहाँ पर कोई भी फ्लोट वैल्यू आप दे सकते हैं। जस्ट लाइक मैं जीरो पॉइंट यहाँ पे फाइव एंटर करता हूँ तो देखिए इनकी जो आपके पास ब्लर है वो थोड़ा कम हो गया है। यदि मैं यहाँ पर बात करूँ देखिए फोर देता हूँ तो देखिए और कम हो चुका है। यदि मैं यहाँ पे टू कर देता हूँ तो देखिए और इसका यहाँ पे लाइट हो चुके हैं। तो इस तरह से यहाँ पर अल्फा पैरामीटर के थ्रू आप इनकी जो यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी है वो आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो इसकी थोड़ी सी अच्छी ट्रांसपेरेंसी रखने के लिए मैं यहाँ पे फोर रखता हूँ तो ये मुझे कुछ इस तरह से दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आप यहाँ पर अपने अल्फा पैरामीटर के थ्रू आप इसे चेंज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर बात करें जो स्केलेटर प्लॉट है, स्केलेटर प्लॉट का जो मार्कर है वो मार्कर आपके पास क्या दिखा रहा है, यहाँ पर आपके पास डॉट दिखा रहा है, यहाँ पर मतलब आपके पास ओ शेप में दिखा रहा है। यदि यही मार्कर आपको चेंज करना है तो आप इसके मार्कर को चेंज कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या देना है, मार्कर पैरामीटर देना है। Okay, marker parameter equal to, just like मैं यहाँ पर स्टार देना चाहूंगा तो मैं स्टार देके इनके मार्कर पैरामीटर को चेंज करके स्टार दे सकता हूँ। इस तरह से आप यहाँ पर इसके मार्कर पैरामीटर दे सकते हैं। अब देखिए मार्कर पैरामीटर के अंदर ही आप यहाँ पर इन सारी चीजों को चेंज कर सकते हैं। जस्ट लाइक मार्कर की जो बाउंड्री है उनका कलर चेंज कर सकते हैं। बात करें यहाँ पे मार्कर का जो फेस कलर है वो भी आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। और अब देखिए यहाँ पे बात करें तो देखिए मैं मार्कर के जो एज कलर है उसको यहाँ पर चेंज करना चाहूंगा। तो उसके लिए देखिए क्या लिखेंगे यहाँ पर, एज कलर, और एज कलर को मैं अपने हिसाब से रख दूंगा। जस्ट लाइक मैं एज कलर को यहाँ पे ग्रीन कर देता हूँ तो जैसे ही एंटर करूंगा तो देखिए इनके जो एज कलर है वो सबके क्या हो चुके हैं, यहाँ पर ग्रीन हो चुके हैं। अच्छा देखिए यदि मैं इसकी ट्रांसपेरेंसी को हटाऊंगा तब आपको और ज़्यादा क्लियर दिखेगा। तो मैं इसके अल्फा पैरामीटर को हटा देता हूँ और एंटर करता हूँ तो अब आपको यहाँ पर देखिए इनके जो एज कलर है वो आपको क्या दिखाई दे रहा है, ग्रीन दिखाई दे रहा है। अब देखिए यहाँ पे जो इसकी लाइन है, एज की जो लाइन है उसकी विड्थ को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको पैरामीटर देना पड़ेगा आपके पास लाइन विड्थ। तो मैं यहाँ पे लाइन विड्थ का यूज करूंगा और लाइन विड्थ जैसे मुझे फोर देनी है, एंटर करूंगा तो इसकी जो एज की जो विड्थ है वो यहाँ पर फोर हो चुकी है। यदि मैं इसी को आपके पास टू कर देता हूँ तो देखिए अब आपको थोड़ी सी थिकनेस क्या दिख रही है, ज़्यादा दिखाई दे रही है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसकी लाइन की जो विड्थ है उसे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो ये पैरामीटर आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं जो यहाँ एज कलर है और लाइन विड्थ है इन्हें हटाना चाहूंगा और मैं मार्कर को भी हटाना चाहूंगा। इन सबको हटा के एंटर करूं तो ये मुझे इस तरह से यहाँ पर दिखाई देंगे।
अब देखिए यहाँ पे जो आप कलर दे रहे हैं, जस्ट लाइक मैं कलर दे रहा हूँ यहाँ पर रेड, व्हाइट, ग्रीन, ये जो कलर है इन कलर की जगह आप यहाँ पर कोड भी दे सकते हैं। कलर कोड आपके पास होता है जिसे आप यूज कर सकते हैं। लेकिन देखिए आपके पास ये स्कैटर प्लॉट के अंदर एक और प्रॉपर्टी होती है जिसे हम बोलते हैं C map property. C map property के थ्रू भी आप यहाँ पर कलर चेंज कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर जो आपके पास कलर जो होता है वो आपको एक रेंज के अंदर देना पड़ता है। रेंज इन द सेंस मैं बात करूं यहाँ पर तो देखिए जीरो से लेके हंड्रेड के बीच में आपको एक रेंज मिलती है, उस रेंज के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर कलर दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर red, white, green, blue, red ये यूज किया है, इनकी जगह मैं नंबर को यूज कर सकता हूँ जीरो से लेके हंड्रेड के बीच में, और फिर मैं यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग कलर दे सकता हूँ। देखिए कैसे दे सकते हैं, जरा बात करते हैं यहाँ पर। तो ये जो मैंने लिखा है अब तक जितने भी पैरामीटर दिए हैं इन सबको मैं हटा देता हूँ, इनके जगह नंबर पास कर देता हूँ। जैसे मैंने लिखा टेन, फिर उसके बाद लिखा मैंने फोर्टी, फोर्टी, ट्वेंटी नाइन लिख लेते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर थर्टी लिखा, उसके बाद मैंने यहाँ पर ट्वेंटी नाइन लिखा, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर फिफ्टी सिक्स लिखा, उसके बाद यहाँ पर ट्वेंटी लिख दिया, और एक और पैरामीटर दे देते हैं, जस्ट लाइक मैंने यहाँ पर थर्टी लिख दिया। क्लियर, ये मैंने यहाँ पर कलर दे दिया है यहाँ पर। अब मैंने कलर के नंबर दिए हैं कहाँ से लेके जीरो से लेके हंड्रेड के बीच में, लेकिन इन कलर के नंबर्स के हिसाब से ही मुझे कलर प्लॉट होना चाहिए। तो मुझे यहाँ पर अपने पैरामीटर को पास कराना पड़ेगा जिसे हम बोलते हैं सी मैप पैरामीटर। अब देखिए सी मैप पैरामीटर के अंदर भी आपके पास बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं। जस्ट लाइक मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर पैरामीटर की लिस्ट को, तो ये देखिए ये सी मैप आपके पास जो कलर मैप है, सी मैप मतलब कलर मैप, कलर मैप के ये पैरामीटर्स है, जिसके अंदर देखिए एशियंट, ब्लू, आपके पास ये सारी चीजें आपको मिलती हैं। इनके रिवर्स भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं, जिसके अंदर आपके पास अलग-अलग कलर पैरामीटर्स आपको देखने मिलते हैं। इनकी मैं आपको यहाँ पर कलर बार भी बना के दिखाऊंगा कि किस तरह से कलर बार दिखती है, और फिर उसके हिसाब से हम यहाँ पर किस तरह से कलर को पिक कर सकते हैं। तो ये इनके कलर की आपके पास लिस्ट है जिनको आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो ये पूरे कलर मैप है। इसके अलावा भी हमारे पास बहुत सारे और कलर मैप होते हैं जिनका यूज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक कलर मैप को यूज करता हूँ जिसका नाम है वियर्ड, वियर्ड्स यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो जैसे ही एंटर करता हूँ तो देखिए उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या हो गया, कलर चेंज हो चुका है। अब मुझे यहाँ पर कैसे पता चलेगा कि किस कलर का कौन सा नंबर है जो मुझे देना पड़ेगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कलर बार को यूज कर रहा हूँ। अब देखिए कलर बार को कैसे यूज करना है, तो, तो यहाँ पर मैं देखिए PLT डॉट कलर बार का यूज करूंगा। कलर्स यहाँ पर कलर बार का यूज करने वाला हूँ और कलर बार दूंगा यहाँ पर, और जैसे ही एंटर करूंगा तो देखिए मुझे यहाँ पर एक कलर बार मिल जाएगी।
इस कलर बार के अंदर आपको सारी रेंज मिल जाएगी कि कौन सी रेंज के अंदर कौन सा कलर आपको शो होगा। और जस्ट लाइक देखिए यहाँ पे बात करें तो मैंने यहाँ पर टेन दिया है, तो टेन के ऊपर देखिए मुझे कौन सा कलर शो होगा, वो कलर मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसी तरह से मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए आपने दिया है फोर्टी नाइन, तो देखिए फोर्टी नाइन मतलब फोर्टी और फिफ्टी के बीच में आपके पास ये कलर आपको दिखना चाहिए इस रेंज का, तो वो कलर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसी तरह से आपके पास देखिए थर्टी है, तो देखिए थर्टी के हिसाब से आपके पास वही कलर दिखाई दे रहा है। अब देखिए यदि आप सी मैप का नेम चेंज करना चाहें तो मैं देखिए मैं आपको सी मैप का नेम बताऊं तो देखिए यहाँ पर एशियंट है, फिर आपके पास क्या है ब्लूज है, यहाँ पर आपके पास बी आर बी जी है। तो ये सारे आपके पास क्या है सी मैप के कलर के नेम है जिन्हें आप चेंज कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर बी आर बी जी का यूज करूंगा, कैपिटल बी आर और बी जी है आपके पास यहाँ पर, तो इनको चेंज कर देते हैं यहाँ पर और एंटर करता हूँ। तो देखिए ये उसके अकॉर्डिंग आपके पास क्या होगा, कलर चेंज होगा। अब देखिए जैसे टेन है तो टेन में ब्राउन कलर है तो मुझे ब्राउन दिखाई दे रहा है। ट्वेंटी के अंदर बात करें उसके अकॉर्डिंग आपके पास सारे कलर चेंज हो चुके हैं। और यदि मैं पुराना आपको दिखाऊं यहाँ पर तो ये आपके पास कुछ इस तरह से, ये मैंने कलर बार लगा दिया पैरामीटर और एंटर करता हूँ तो देखिए ये उसके अकॉर्डिंग आपको कलर दिखाई देगा। और यदि मैं यही चाहता हूँ कि ये जो कलर है वो ब्लर हो जाए यहाँ पर, तो आप यहाँ पर इसे ब्लर भी कर सकते हैं। ब्लर करने के लिए आपको अल्फा देना पड़ेगा, ओके, और अल्फा इक्वल टू आपको कितना लिखना है जो आपकी इच्छा है वो लिख सकते हैं। जैसे मैं 0.4 करता हूँ, एंटर करता हूँ तो ये देखिए कुछ इस तरह से करेगा। तो इस तरह से आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अब देखिए यदि मैं इसी कलर बार के अंदर बात करूं तो कलर बार के अंदर हम और भी पैरामीटर दे सकते हैं। जस्ट लाइक मैं चाहता हूँ ये इस कलर बार के अंदर यहाँ पर नेम लिखा हुआ जाए, मतलब एक आपके पास लेबल लिखा जाए, तो वो भी लगा सकते हैं यहाँ पर। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। जस्ट लाइक मैंने टी एक वेरिएबल बनाया है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर टी फिर उसके बाद लगाऊंगा डॉट और यहाँ पे लगाऊंगा सेट अंडरस्कोर लेबल यहाँ पे यूज करूंगा। और लेबल के अंदर जो भी आप लिखना चाहें, जैसे ये लेबल किसका है यहाँ पर कलर बार का है, तो मैं यहाँ पर कलर बार लिखूंगा यहाँ पर। और जैसे ही मैं इसको एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पर मेरे पास कलर बार लिखा हुआ गया। अब यदि मुझे इसकी फॉन्ट साइज को चेंज करना है तो मैं फॉन्ट साइज इक्वल टू फिफ्टीन को कॉपी करूंगा और यहाँ पे उस पैरामीटर को पास करा दूंगा, एंटर करूंगा तो देखिए यहाँ पे मुझे कलर बार दिखाई देने लग गया। तो इस तरह से आप यहाँ पर कलर बार भी दे सकते हैं। अब आप चाहते हैं कि आप यहाँ पर मल्टीपल डायग्राम को यहाँ पे ड्रॉ करें, जस्ट लाइक एक मेरा ये Scatter Plot है और किसी और का भी आप Scatter Plot प्लॉट करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा जरा बात करते हैं यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसको यहाँ पे कॉपी करूंगा और इसी सेम पैरामीटर को मैं यहाँ पे भी पास करा दूंगा। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, देखिए मैंने कलर यहाँ पे दिया है, नंबर दिया है यहाँ पर, तो मैं नंबर के अंदर नंबर टू दे दूंगा यहाँ पर।
नंबर टू दूंगा और नंबर टू के अंदर मैं कुछ पैरामीटर को पास करा देता हूँ। यस, कुछ वैल्यूज को पास करा देता हूँ, just like three comma four comma five comma, ये मैंने दिया है यहाँ पर वैल्यूज थ्री एंड थ्री सिक्स और सेवन हो गया यहाँ पर वैल्यूज। और उसके बाद मैं यहाँ पे नंबर टू कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पे जो कलर पैरामीटर्स हैं उन सभी पैरामीटर्स को मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ और यहाँ पे अल्फा रहने देते हैं और ये जो सी मैप है इनको हटा देते हैं और साइज इनकी जो भी है वो यहाँ पर रहने देते हैं। और जैसे ही एंटर करता हूँ तो देखिए मेरे पास यहाँ पर दो आपके पास ग्राफ एक ही प्लॉट के अंदर दिखाई देने लग जाएंगे। जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सारे रेड कलर किसके हैं, इसी के हैं यहाँ पर। और यहाँ पर बात करें जो मल्टीपल कलर का आपने यूज किया है वो आपके पास किसके हैं, यहाँ पर जो पहले ग्राफ है उसके हैं। इस तरह से आप यहाँ पर scatter plot को यहाँ पर प्लॉट कर सकते हैं और इसके अंदर मल्टीपल पैरामीटर दे सकते हैं। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा कि किस तरह से आपको scatter plot बनाना है, किस तरह से कलर बार लगानी है और कलर बार का यूज करते हुए किस तरह से scatter plot के अंदर कलर देना है। तो आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा। और कलर मैप के अंदर मैं बात करूं तो ये हमारे पास कलर मैप है कुछ यहाँ पर, और भी हमारे पास कलर मैप होते हैं जिनका आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नए प्लॉट के साथ। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Till then good bye.